तो फिर मैं फिर से हाजिर हो रहा हूँ नो डाउट का एक नए क्लास के साथ। आज की इस क्लास में आज हम पढ़ने वाले हैं कक्षा 11वीं के गणित सब्जेक्ट के अध्याय 3 के प्रश्नावली 3.1 के प्रश्नों को पढ़ने वाले हैं। जितना भी हो सकता है उतना मैं आपको समझाऊंगा और आपके डाउट को पूरी तरह से जीरो कर दूंगा। तो नो डाउट के क्लास में आज हम प्रश्नावली 3.1 के प्रश्नों को देखने वाले हैं। तो स्टार्ट करते हैं। प्रश्नावली 3.1 का पहला प्रश्न क्या है? निम्नलिखित डिग्री माप के संगत रेडियम माप ज्ञात कीजिए। यहाँ पे हमें रेडियम माप ज्ञात करना है। यहाँ पे आपको चार प्रश्न दिखाई दे रहा होगा, इन चारों प्रश्नों को हमें हल करना है। तो चलो स्टार्ट करते हैं। पहला प्रश्न क्या है? यहाँ पे पहला प्रश्न यहाँ पे दिया हुआ है 25 अंश दिया हुआ है। अब इस अंश मतलब ये किस मान में है? डिग्री में है। अंश का मतलब क्या होता है? डिग्री होता है। तो जो मान डिग्री में है उसे हमें रेडियम में चेंज करना है। तो चलो चेंज करते हैं। बहुत ही आसान प्रश्न है। यहाँ पे देखो ये 25 है, इसका गुणा कर देंगे हम लोग पाई अपान 180 का। पाई अपान 180 का हम गुणा क्यों कर रहे हैं? क्योंकि जब भी हम रेडियम में किसी भी मान को ज्ञात करेंगे तो वहां पे हर जगह पाई अपान 180 का हमें गुणा करना है। ये इसका सूत्र है। रेडियम ज्ञात करने के लिए हमें पाई अपान 180 का हम गुणा करेंगे किसके साथ? डिग्री के साथ। तो आसानी से वो किसमें प्राप्त हो जाएगा? हमें रेडियम में प्राप्त हो जाएगा। तो चलो आगे हल करते हैं। और यहाँ पे हमें रेडियम भी लिखना है पीछे में इस तरह से। यहाँ पे 5 पंचे से ये कट जाएगा, 5 दिया और 5 छक्के, इन दोनों को गुणा करेंगे तो 5 पाई आ जाएगा और यहाँ पे आ जाएगा 36। यही क्या है? इसका आंसर है। समझ में आया? देखो कितना आसान प्रश्न था, कुछ नहीं करना है, बस हमें क्या करना था, यहाँ पे हमें सिर्फ एक गुणा करना था, किसके किसके साथ? पाई अपान 180 का। पाई अपान 180 का जैसे ही हमने गुणा किया हमारा रेडियम में मान आ गया। चलो देखते हैं सेकेंड प्रश्न को। सेकेंड प्रश्न में क्या दिया है? यहाँ पे दिया है -47 दिया हुआ है और यहाँ पे अंश दिया हुआ है 30 पॉइंट दिया है। इस तरह से प्रश्न दिया हुआ है। इसके साथ भी हम वही करेंगे, लेकिन यहाँ पे क्या है? माइनस है। तो पहले हम माइनस को बाहर लिख लेते हैं। तो इसको हम ऐसे लिख सकते हैं, माइनस कोष्टक के अंदर हम 47 अंश और ये 30 पॉइंट, इस तरह से हम लिख सकते हैं। अब यहाँ पे मैं आपको एक चीज और बताना चाहूंगा कि इस तरह से 30 पॉइंट में अगर कोई मान दिया रहता है ना, 30 कहाँ पे? यहाँ पे, और देखो उसके ऊपर में क्या लगा? डैश, मतलब इसे हम पढ़ते हैं 30 पॉइंट। तो 30 पॉइंट में यहाँ पे पॉइंट में मान दिया है, तो हमें क्या करना है कि यहाँ पे पॉइंट का मतलब क्या होता है, यहाँ पे समझो एक घंटे का मतलब क्या होता है। एक घंटे को हम किस में चेंज कर सकते हैं? मिनट में। एक घंटे में कितने मिनट होता है ये मुझे बताओ, 60 मिनट होता है। तो यहाँ पे एक पॉइंट है, तो हमें क्या करना है, इस 30 को 60 से क्या कर देना है, भाग दे देना है। रेडियम में चेंज कर रहे हैं तो भाग देंगे। अगर हम इसे डिग्री में हल करते तो गुणा करते हैं, लेकिन अभी हमें ज़्यादा जरूरी क्या है, रेडियम ज़्यादा जरूरी है ना। तो रेडियम में जब भी हम हल करेंगे तो डिग्री को हमें हमेशा भाग देना होता है, भाग देना है आपको। तो भाग दे दो भाई। तो यहाँ पे है 47 अंश, और ये जो पॉइंट है ना इसे हम यहाँ पे प्लस भी लगा सकते हैं, क्योंकि ये जो है ना प्लस पॉइंट ही है। डैश का मतलब क्या है, यहाँ पे प्लस हम लगा सकते हैं। इसके बाद यहाँ पे आप 30 लिखो और नीचे में क्या लिखना है आपको, 60 लिखना है। इस तरह से 30 एकम 30 दूनी, ये कट गया। यहाँ पे आ गया -47 अंश प्लस 1.2, इस तरह से। अब इसे रेडियम में चेंज कर लेते हैं। तो रेडियम में चेंज करने का तरीका क्या है भाई, रेडियम में चेंज करने का तरीका है हमारा पाई अपान गुणा कर देते हैं किसका, किसके साथ, पाई अपान 180 का हम गुणा कर देते हैं, और यहाँ पे पीछे में आप रेडियम लिख सकते हो इस तरह से। तो ये हो जाएगा, हल करेंगे तो यहाँ पे पहले हम क्या कर सकते हैं, इन दोनों को पहले लघुत्तम वाले मान के तरीके से इसे हल कर लेते हैं, थोड़ा सा छोटा कर लेते हैं, उसके बाद आसानी से हल करेंगे। तो यहाँ पे देखो हर बराबर नहीं, तो हर कैसे बराबर होगा, इस तरह से दो, इसको ऊपर नीचे दोनों को गुणा करेंगे तो ये 47 दूनी कितना हो जाता है, ये 7 दूनी 14 का 4, हासिल 1, 4 दूनी 8, 1 9, 94, और यहाँ पे 1 आ जाएगा। इस तरह से मान हमें प्राप्त होगा और यहाँ पे पाई अपान 180 का गुणा रहेगा। ये हो गया रेडियम। इस तरह से ये माइनस इन दोनों को हल करेंगे तो ये हो जाएगा 94 और 1 कितना होता है 95, तो ये हो गया 95 और ये हो गया 2। इसके साथ गुणा हो रहा है पाई अपान 180 का गुणा हो रहा है। यहाँ पीछे में क्या है, रेडियम दिया हुआ है। इस तरह से जो जो कट रहा है उसको कटा देते हैं भाई। तो देखो यहाँ पे क्या क्या कट रहा है, तो ये 5 के पहाड़े में 5 के पहाड़े में दोनों आता है तो कटा देते हैं। तो 5 के पहाड़ा में 5 एकम और 5 निया 45। इसी तरह से यहाँ पे भी देखो 5 तिया और 5 छक्के, इस तरह से। तो यहाँ पे प्राप्त हो गया 19 पाई, और यहाँ पे क्या है माइनस भी है तो माइनस को भी ले लेते हैं और इन दोनों को भी गुणा कर देते हैं। 36 दूनी कितना होता है, 6 दूनी 12 का 2, हासिल आई 1, 3 दूनी 6 और 1 7, तो यहाँ पे आ गया 72 रेडियम। तो इस तरह से हमारा जो मान है वो कितना है, -19 पाई अपान 72 रेडियम। यही क्या है हमारा आंसर है। देखो कितना आसान था, बस आपको करना क्या है, जैसे मैंने हल किया है वैसे ही आपको हल करना है। यहाँ पे तीसरा प्रश्न देख लेते हैं भाई। तीसरा प्रश्न क्या दिया हुआ है, तीसरा प्रश्न में दिया है 240 अंश। इसके साथ क्या करेंगे, पहला जैसे हल किया वैसे ही सिंपल सा है, हम यहाँ पे 240 को लिखेंगे, गुणित कर देंगे। यहाँ पे पॉइंट में कुछ भी मान नहीं दिया है तो पॉइंट में कुछ मान नहीं दिया है तो आगे हम कुछ नहीं करेंगे। जैसे वहां पे हमने किया था ना, घंटा उंटा लगाए थे, उसको 60 मिनट में चेंज किया, 60 से भाग दे दिए, इस तरह से हुआ था। इसमें कुछ नहीं करेंगे, यहाँ पे कुछ नहीं करना है, बस आपको क्या करना है 180 का सीधा सा यहाँ पे पाई अपान 180 का गुणा कर देना है। यहाँ पे ये दोनों कट गया, यहाँ पे 6 के पहाड़ा में ये भी आता है 6 तिया और 6 चौक, इस तरह से। तो यहाँ पे आंसर क्या आ जाएगा, 4 पाई अपान 3, ये रहा इसका आंसर। चौथा प्रश्न है वो आप लोगों के लिए होमवर्क है, क्योंकि नो डाउट का क्लास है तो आपके डाउट आपको भी सुलझाना होगा। तो यहाँ पे मैंने आपके डाउट को क्लियर कर दिया है। चौथा प्रश्न बनाओगे तो पूरा क्लियर हो जाएगा। तो चलो आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट प्रश्न की ओर। तो यहाँ पे अब हम देखने वाले हैं दूसरा प्रश्न को देखने वाले हैं। दूसरा प्रश्न में क्या दिया है, दूसरा प्रश्न में दिया है निम्नलिखित रेडियम माप के संगत डिग्री माप ज्ञात कीजिए। अब यहाँ पे क्या करना है, हमें डिग्री माप ज्ञात करना है। और यहाँ पे स्पष्ट का है कि पाई का मान आपको 22/7 रखना है। पाई के दो मान होते हैं, कौन कौन से? पाई के जो दो मान होते हैं, एक मान होता है 22/7 होता है और एक होता है 3.14 होता है। तो हमें इसका उपयोग करने के लिए कहा है, हमें इसका उपयोग नहीं करना है। अगर कहता प्रश्न में तब हम इनका उपयोग करते। तो चलो यहाँ भी इस प्रश्नों को हल कर लेते हैं। तो पहला प्रश्न क्या है, 11 अपान यहाँ पे 16 दिया हुआ है। अब 11 अपान 16 दिया है तो इस प्रश्नों को कैसे हल करेंगे? तो मैंने आपको क्या बताया था, हल करते समय इसके साथ कितने का गुणा करेंगे तो आपको पता होगा 11, एक सेकंड यहाँ पे ऐसे लिखते हैं 11 अपान 16, 180 अपान पाई का यहाँ पे गुणा करेंगे। जस्ट उल्टा रेडियम निकालते हैं तो पाई अपान 180 का गुणा करते हैं, और जब डिग्री निकालते हैं तो मान क्या हो जाता है, चेंज हो जाता है, तो 180 अपान पाई हो जाता है। यहाँ पे इसका आप गुणा कर दो, आसानी से मान आ जाएगा। चलो हल करते हैं। तो यहाँ पे है 11 अपान 16 गुणित 180 अपान पाई को हम कैसे लिख सकते हैं, 22/7, इस तरह से लिख सकते हैं। तो इस तरह से आप लिख लो, यहाँ पे 11 और ये 16 नीचे में रहेगा। यहाँ पे देखो 180 है, कुछ नहीं मतलब 1 है, फिर 22/7 है। इस तरह से पहले चौथे का गुणा, फिर दूसरे और तीसरे का गुणा होगा। तो पहला चौथा मतलब ये पहला है और ये चौथा है, तो पहला और चौथा एक साइड में आ जाएगा। 180 के साथ गुणा कौन करेगा, 7, ये रहा। और यहाँ पे ये जो 1 है और 22 है, इनका गुणा हो जाएगा तो 22 का 22 ही आएगा। इस तरह से 11 का पहाड़ा पढ़ो, 11 एकम 11 दूनी, ये कट गया, 2 एकम 2 निया 2 शून्य, इस तरह से ये भी कट गया। बचा क्या, यहाँ पे देखो 90 है, यहाँ पे हम लिख लेते हैं 90 गुणी 7 और यहाँ पे 16 बचा। इसको भी अब काट देते हैं। देखो 2 के पहाड़े में ये कट रहा है, 2 अट्ठे, और ये हो जाएगा 2 चौके और 2 पंचे, 45 आ गया और यहाँ पे गुणी 7 है, दोनों को गुणा कर दो 45 गुणी 7 को, तो यहाँ पे 7 पंचे 35 का 5 हो गया, 3 हासिल, 7 चौक 28 और 28 और 3 कितना होता है 31, तो ये हो जाएगा 315 अपान ये 8 हो गया।
और यहाँ पे आप डिग्री लिख लो क्योंकि हम इसे डिग्री में हल कर रहे हैं, तो आपको कोष्टक के अंदर सभी को क्या करना है, डिग्री में लगा लेना है। चलो यहाँ पे लगा लेते हैं। रेडियम में तो हम लोग लगाने की जरूरत नहीं, रेडियम लिखते हैं इस तरह से, या फिर पीछे में डिग्री लिख सकते हो, इस तरह से कर लो। यहाँ भी ये रहा डिग्री, ये रहा डिग्री और ये भी डिग्री रहेगा। इससे क्या पता चलेगा हमें कि यहाँ पे सभी मान जो है वो डिग्री में हम निकाल रहे हैं। अब इसको भाग दे दो भाई, भाग कैसे करोगे, 315 इस तरह से आप भाग दे सकते हो। डायरेक्ट कटाने आता है तो डायरेक्ट कटा सकते हो, नहीं आता है तो आप इस प्रक्रिया का उपयोग कर सकते हो। तो 8 से करेंगे तो ये हो जाएगा 8 2 16, 8 3 24 और 8 चौक 32, तो ज़्यादा हो जाएगा तो 3 बार लेंगे, 8 3 24। यहाँ पे घटाएंगे तो कितना आ जाएगा, देखो 4 हो गया और 6 1 7, यहाँ पे 7 आएगा, यहाँ पे 0 और यहाँ पे 5 है, उसको उतार लेते हैं। फिर अट्ठी अट्ठी 64, 8 निया 72, तो 9 यहाँ पे आ जाएगा, तो 9 बार में कितना हो जाएगा, 72 हो रहा है। यहाँ पे घटा दो इसको भी, यहाँ पे 3, ये 0। अब यहाँ से आगे ये हल नहीं हो रहा है तो हम क्या करेंगे, यहीं पे इसे स्टॉप कर देंगे। तो यहाँ पे अब हमारे पास जो मान आ रहा है वो कितना आ रहा है, यहाँ पे 39 आ रहा है, ठीक है, 39। इसके बाद यहाँ पे प्लस लगा दो, शेष कितना है देखो 3 है, और यहाँ पे भाग किससे कर रहे हैं, 8 से, तो इस तरह से 8 हो गया। इसको हम पॉइंट में अब बांटेंगे ना, आगे और हल होगा। यहाँ पे थोड़ा सा आपको टफ लगेगा प्रश्न। अब यहाँ से देखो, यहाँ से हल जो है ना थोड़ा सा चेंज होने वाला है। क्या चेंज होने वाला है देखो, ये जो 3/8 है, आपको पता होगा कि इस तरह से मान है, मतलब ये मान किस में आएगा, पॉइंट में आएगा। पॉइंट में आएगा तो हम क्या करेंगे, यहाँ पे 1 घंटे बराबर कितना होता है भाई, फिर से आते हैं पॉइंट में, वही पॉइंट में क्या होता है, 60 मिनट होता है। तो इसके साथ इस बार गुणा कर देंगे। रेडियम निकालते हैं तो भाग करते हैं, और जब डिग्री निकालते हैं तो क्या करते हैं, गुणा करते हैं। तो गुणा कर दो आप इसके साथ, 39 अंश प्लस 3 गुणित ये 60 हो गया और यहाँ पे 8 आ गया। यहाँ पे जो कट रहा है उसको कटा दो, तो ये हो जाएगा 4 से कट रहा है क्या, पहले 2 से कटा के देखते हैं, 2 चौके 2 तिया 2 शून्यम, फिर से कट रहा है 2 से, तो 2 से कटा दो, 2 दूनी 2 15, ठीक है। तो इस तरह से ये कट गया। तो यहाँ पे मान कितना प्राप्त हुआ, यहाँ पे 39 अंश प्लस 15 तिया कितना हो गया 45 अपान ये 2। अब इसको भाग दे दो भाई, तो भाग दे देते हैं 45 को 2 से, 2 दूनी 4, ये हो गया 0 हो जाएगा, घटाएंगे तो यहाँ पे 5 बचे उसको उतार लेते हैं, और ये हो जाएगा 2 दूनी फिर आ गया 4, फिर यहाँ घटाएंगे तो 1 बचेगा। तो यहाँ पे जो आंसर आ रहा है हमें हमारे पास वो आ रहा है 39 फिर प्लस यहाँ पे कितना आ रहा है 22 आ रहा है ना, और ये डैश में रहता है इस तरह से, ठीक है, डैश में रहता है, इसे हम पॉइंट कहते हैं। और हमारे पास जो और मान बचा है एक, इसको भी हम लिख लेते हैं एक, यहाँ पे शेष बचा है और यहाँ पे कितना है 2, इसको इस तरह से लिख लेते हैं। फिर से आगे हल करेंगे तो ये 39 अंश प्लस 22 डैश इस तरह से लिखेंगे, 22 पॉइंट मतलब, और ये जो मान है ना प्लस 1/2। अब यहाँ पे फिर से समझो क्या लगाएंगे, इस बार ये डबल डैश वाला है, डबल डैश वाला मतलब 1 मिनट बराबर कितने सेकंड होते हैं, 60 सेकेंड होता है। तो यहाँ पे आप 60 सेकेंड से यहाँ पे गुणा कर देंगे, तो गुणा कर दो भाई, तो 39 अंश प्लस 22 डैश प्लस 1/2 गुणित 60, 2 एकम 2 30 अंश, इस तरह से आ गया। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, यहाँ पे अब इसको हम लिख सकते हैं इस तरह से 39 अंश 22 डैश और ये हो गया 30 डबल डैश, यही क्या है डिग्री का मान है। इस तरह से आंसर यहाँ पे प्राप्त करते हैं। तो आंसर देखो कितना आसान था ना आंसर निकालना, बस आपको समझना है पॉइंटों को कि हम हल कैसे कर रहे हैं और हमें हल कैसे करना है। तो इस तरह से अगर आप हल करते हो तो आपके सारे प्रश्न ना आसानी से आपसे बन जाएगा। चलो आगे देखें, दूसरा प्रश्न में यहाँ पे दिया हुआ है -4, यहाँ पे कितना दिया हुआ है 4 रेडियम दिया हुआ है, ठीक है। रेडियम को हम ऐसे सी भी लिखते हैं, ठीक है। तो इस तरह से आप लिख सकते हो 4 रेडियम इस तरह से दिया हुआ है। अब इस 4 रेडियम को हमें डिग्री में बदलना है, तो इसको डिग्री में कैसे बदलेंगे, आपको मैंने बताया था क्या करना है हमें। यहाँ पे माइनस है, पहले माइनस को बाहर लिखो, 4 को इस तरह से लिखो। अब इसके साथ गुणा कितने का करना है, 180 अपान पाई का गुणा कर देना है, इस तरह से आपको लिखना है। इसके बाद ये -4 गुणित 180 इस प्रकार से। अब इस पाई को हम क्या कर सकते हैं भाई, पाई का मान कितना होता है 22/7 होता है, तो इस तरह से आप लिख लो। अब यहाँ पे देखो 180 है, यहाँ पे कुछ नहीं मतलब 1 है, फिर 22 और ये 7, तो यहाँ पे पहला और चौथे का गुणा, फिर दूसरा और तीसरे का गुणा इस तरह से कर देंगे। तो यहाँ पे माइनस, उसके बाद 4 है, 180 है गुणित ये 7 कहाँ पे गया, 180 के साइड में चला जाएगा, जहाँ पे 180 उसके साथ ये गुणा हो जाएगा, और नीचे में 1 और 22 का गुणा मतलब यहाँ पे क्या हो जाएगा 22 यहाँ पे आ जाएगा। अब यहाँ पे देखो जो जो कटा है उसको क्या करना है, कटा देना है। तो 2 के पहाड़ा में 2 दूनी और 2 के पहाड़ा में 2 11। अब आगे और हल हो रहा है क्या, नहीं हो रहा है, तो क्या करेंगे इन सभी को गुणा कर देंगे। गुणा कर दो भाई, तो ये माइनस ये हो जाएगा 180 और गुणित 2 कितना होगा 360 गुणित ये 7 हो जाएगा, और यहाँ पे नीचे 11 और ये अंश में हो जाएगा। आगे और हल करते हैं, साइड में कर लेते हैं। तो ये हो जाएगा हमारा इसको भी गुणा करेंगे तो प्राप्त होगा ये 7 0 0 7 छक्के 42 का 2, 4 हासिल आया, तो 7 तिया 21 और 21 और 4 कितना होता है 25, तो ये हो जाएगा 25 हो जाएगा यहाँ पे। तो ये इस तरह से, और ये 11 और फिर अंश। अब हम क्या करेंगे, अब हम भाग दे देंगे 11 से, तो भाग कर दो भाई। भाग करना अगर सिंपल तरीके से आता है इस तरह से तो आप डायरेक्ट भाग कर सकते हो, नहीं आता है तो आपको क्या करना है, इस तरह से 25 20 के उपयोग करके 11 से ऐसे भाग दे दो। तो देखो भाग देते हैं कितना होगा, 11 दूनी 22, तो ये 22 आ गया, घटा दो कितना बचेगा शेष 3, फिर 2, फिर भी फिर जाएगा ये 11 दूनी 22, तो ये हो जाएगा 11 दूनी 22, यहाँ पे 0 और यहाँ पे 1, फिर यहाँ पे 0 को आप उतार लो, फिर 11 निया कितना होता है 99, तो ये हो गया 99, 1 यहाँ पे बचेगा, तो शेष 1 बच रहा है। यहाँ पे कितना आ रहा है देखो, तो ये आ रहा है 2 2 9। इसको हम किस में लेंगे, डिग्री में लेंगे। इस तरह से आप डिग्री में लो, यहाँ पे माइनस बाहर में था तो बाहर में ही लिख लो इस तरह से। फिर यहाँ पे जो शेष बचा है प्लस लगाने के बाद 1 अपान क्या करेंगे, किससे गुणा कर रहे हैं 11 से, तो ये 11 इस तरह से लिखेंगे। अब हम क्या करने वाले हैं, अब आप मुझे बताओ क्या करने वाले हैं इसके बाद। तो इसके बाद हम करने वाले हैं, यहाँ पे क्या करने वाले हैं, पहला डैश प्राप्त हो रहा है। पहला डैश प्राप्त होने का मतलब क्या है, 1 घंटा को हम किस में चेंज करेंगे, 60 मिनट में। तो मिनट के साथ क्या कर देंगे, इसका गुणा कर देंगे। तो यहाँ पे लिखो -229 इस तरह से, और ये 1 गुणित ये हो जाएगा 60 और यहाँ पे 11 इस तरह से, -229 अंश प्लस 60 के साथ गुणा होकर 60 ही होगा। तो यहाँ पे 60 को डायरेक्ट भाग दे दो अब 11 से, तो कितना प्राप्त होगा, 11 पंचे 55, ये 55 हो गया, घटाएंगे तो यहाँ पे 5 शेष बचेगा। तो यहाँ पे 5 डैश प्राप्त हो रहा है, जो बचा है उसको फिर प्लस लिखो, फिर 5 और फिर 11, इस तरह से आप लिख सकते हो इसको। तो यहाँ पे माइनस कोष्टक के अंदर 22 नहीं 229 अंश इस तरह से, फिर प्लस 5 डैश, फिर यहाँ पे प्लस है, फिर 5, फिर से हम किसके साथ गुणा करेंगे इसके, फिर से हम इसके साथ क्या गुणा करेंगे, 60 का। तो गुणा कर दो भाई 60 का इस तरह से, ये रहा गुणा, यहाँ पे -229 अंश प्लस 5 डैश प्लस इसके साथ गुणा करेंगे तो कितना होगा, 5 0 0 और 5 छक्के 30, ये 30 आ गया 300 और ये 11, इसके साथ आप भाग कर देते हैं भाई, तो ये हो जाएगा 300 भागित 11, 11 दूनी कितना होगा 22, ये 22 हो गया, यहाँ पे बचेगा कितना, यहाँ पे 8 और 0 बचेगा, और 11 सत्ते कितना होता है 77, तो ये हो गया 77, यहाँ पे 3 बच रहा है इस तरह से। तो यहाँ पे कितना आया 27 आया। तो चलो इसको अब एक साथ लिख लेते हैं, तो ये हो गया 229 अंश, और इसको हम ऐसे लिख सकते हैं, प्लस को हटाएंगे तो ये 5 डैश हो जाएगा, और यहाँ पे कितना प्राप्त हुआ 27 ना, तो इसको 27 लिखो और डबल डैश लिखो। तो ये लगभग मान कितना प्राप्त हुआ, ये वाला जो मान है ना, लगभग मान हमें प्राप्त हुआ है, इसे हम निकटतम मान कहते हैं, तम, ठीक है, निकटतम मान, क्योंकि यहाँ पे हमारे पास फिर से शेष बच रहा है। अब सेकंड से छोटा कोई संख्या, सेकंड से कोई छोटा ऐसा कोई मान तो होता नहीं है जिसके साथ हम इसका गुणा करें, तो सेकंड हमारा लास्ट है, इसलिए डबल डैश तक के ही हम निकाल सकते हैं, तीसरा मान हम नहीं निकाल सकते। जो शेष बचेगा उसको हम निकटतम मान या लगभग मान में लेंगे। तो हमारा फाइनल आंसर क्या हो गया, यही होगा। इस तरह से आपका डिग्री वाला दूसरा भी प्रश्न बन गया। डिग्री वाले ही प्रश्न रेडियम के मुकाबले ज्यादा टफ है, क्योंकि इसमें आपको दो बार क्या करना पड़ता है, 60 का गुणा करना पड़ता है। अगर वो पूरा कंप्लीट हल होता तो हमें गुणा करने की आवश्यकता नहीं, लेकिन कंप्लीट हल नहीं होता है ये। यहाँ पे आपको हर बार यही कंफ्यूजन होगा कि ये हमें दो बार क्यों 60 का गुणा करना पड़ता है, इसीलिए हमें 60 का गुणा करना पड़ता है, क्योंकि ये आसानी से हल नहीं होता है। चलो तीसरा देखते हैं। तीसरा क्या है, 5 पाई दिया हुआ है और ये 3 दिया है, इस तरह से सी है, इसका मतलब रेडियम में है। अब रेडियम को हम किस में बांटेंगे, 5 पाई अपान 3 को हम बांटने वाले हैं डिग्री में। डिग्री में बांटने का तरीका है 180 से हम इसको 180 अपान पाई से हम क्या कर देंगे, गुणा कर देंगे, और यहाँ पे डिग्री लिख लेंगे। यहाँ पे देखो ये पाई ये पाई कट गया, यहाँ पे 3 है और यहाँ पे 3 6 18 3 0। देखो यहाँ पे मान कितना आया, तो यहाँ पे मान आया 5 गुणी 60। चलो पहले इसको इस तरह से लिख लो, 5 गुणी 60 और ये डिग्री में, दोनों को गुणा करो, 6 12 6 3 6 5 30, तो यहाँ पे आ रहा है 300 आ रहा है, 300 अंश, यही इसका आंसर है। देखो नीचे में कोई भी हर मान नहीं है, अब हर ही नहीं है तो हमें भाग करने की आवश्यकता नहीं है, भाग नहीं करेंगे तो आसानी से देखो इसका मान आ गया। तो जिसमें भाग करने की आवश्यकता नहीं है उनका मान इतना ही आएगा 300। और बाकी जो था उसमें क्या था, उसमें ये था कि उसमें नीचे में हर में मान बच रहा था, तो हर के मान को हटाने के लिए हम हर बार भाग करते थे, तो वहां पे दो पॉइंटों तक के हमें मान प्राप्त हुआ, पहला डैश और दूसरा डैश, इसमें कोई डैश प्राप्त नहीं हुआ। अब चौथा प्रश्न आप लोगों के लिए होमवर्क है। चलो आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट प्रश्न की ओर। इसके बाद तीसरा प्रश्न देख लेते हैं। तीसरा प्रश्न में क्या दिया हुआ है देखे हैं। तो तीसरा प्रश्न में दिया है, एक पहिया 1 मिनट में 360 परिक्रमा करता है, तो एक सेकेंड में कितने रेडियम माप का कोण बनाएगा। अब देखो कितने रेडियम का माप, कितने मतलब माप का कोण बनाएगा यहाँ पे कहा है। तो यहाँ पे मैं एक पहले पहिया बना लेता हूँ, इससे क्या होगा आप लोगों को थोड़ा सा अच्छा से समझ में आएगा। ये है पहिया। ये पहिया जो है ना, जब एक मिनट का समय होता है, यहाँ पे हम लिख लेते हैं 1 मिनट, 1 मिनट का समय होता है तो ये कितने परिक्रमा करता है 1 मिनट में? 1 मिनट में 360 परिक्रमा। ठीक है, ये वृत्त है, मैं पहिया जैसे तो नहीं दिखाई दे रहा, वृत्त जैसे दिखाई दे, तो आप वृत्त को ही पहिए के समान समझिए। तो 360 परिक्रमा करता है। और आप सभी को पता होगा कि 1 मिनट में कितने सेकंड होते हैं? 60 सेकेंड होते हैं। ये सबको पता है ना, 1 मिनट में कितना सेकंड होता है? 60 सेकंड। तो हम इसका उपयोग करके इन प्रश्नों को हल करने वाले हैं। चलो देखते हैं। यहाँ पे हम लिखेंगे 1 मिनट, जैसे प्रश्न में कहा है वैसे लिखेंगे, 1 मिनट में पहिए के परिक्रमों की संख्या कितनी है? प्रश्न में 360 दिया है तो 360 परिक्रमा। देखो यहाँ पे मैं चित्र के माध्यम से वही चीज बता रहा हूँ। 1 मिनट जब समय होता है, 1 मिनट का टाइम मतलब 60 सेकेंड, तो ये 360 परिक्रमा करता है, तो इसको हमें लिखना है। इसका मतलब क्या होता है? इसका मतलब ये होता है कि 1 मिनट, ठीक है, बराबर 60 सेकेंड। देखो यहाँ पे मैं नीचे में लिखा हूं ना, वही चीज यहाँ पे भी मैं लिख रहा हूँ, 1 मिनट बराबर 60 सेकेंड। 60 सेकेंड में अब पहिया जो है कितने चक्कर लगा रहा है 60 सेकेंड में? भाई 360 का 360 लगाएगा। सेकेंड और मिनट एक ही है ना, 1 मिनट में 60 सेकेंड होता है और 60 सेकेंड में 1 मिनट होता है, तो दोनों बराबर हुए। तो 1 मिनट में अगर वो 360 चक्कर लगाता है तो 60 सेकेंड में भी 360 ही चक्कर लगाएगा, इस तरह से। तो यहाँ पे 1 मिनट बराबर 60 सेकेंड, मतलब पहिए जो है, पहिए के परिक्रमों की संख्या कितनी होगी? 360। 1 मिनट बराबर 60 सेकेंड में पहियों के परिक्रमों की संख्या भी 360 ही होगी। ये समझ में आ गया। अब यहाँ पे हमें 1 सेकेंड से मान निकालना है, 1 सेकेंड में ये कितने परिक्रमा करता है। तो यहाँ पे लिखो 1 सेकेंड में पहियों परिक्रमा की संख्या कैसे करेंगे भाई? तो अभी देखो कुल परिक्रमा कितना करता है, 360 करता है, 360। और 1 मिनट में कितने सेकंड होते हैं? 60, भाग दे दो। तो यहाँ पे ये दोनों कट गया, 6 कम 6 छक्के 36, तो 6 बार ये परिक्रमा करता है 1 सेकंड में। ठीक है, कितने बार परिक्रमा करता है 1 सेकंड में? 6 बार परिक्रमा करता है। तो एक परिक्रमा में घुमा कोण अब निकाल लेते हैं। तो यहाँ पे लिखो एक परिक्रमा में घुमा कोण, ठीक है। इसको आप ज्ञात करते हैं तो एक परिक्रमा में कितने कोण बनता है, मतलब कितना कोण घूमेगा। तो यहाँ पे जो परिक्रमा है 360 बार परिक्रमा करता है, मतलब 360 अंश का बनाएगा। वृत्त है ना, वृत्त के कोणों मतलब के जो डिग्री है ना होता है 360 ना, तो 360 डिग्री का बनाता है कुल में। तो ये 300 हो गया, 360 से भागे सॉरी करेंगे इसको, ये जो मान है क्या 180, इससे हम गुणा कर देंगे। गुणा करोगे तो एक परिक्रमा में घुमा कोण निकल जाएगा, तो 180 अपान 1 और ये 2, तो यहाँ पे 2 पाई आ गया। इस तरह से एक परिक्रमा में घुमा कोण कितना है, 2 पाई है। यहाँ तक समझ में आया। अब हमारे पास क्या है कि एक सेकेंड में पहियों की परिक्रमा की संख्या 6 है और एक परिक्रमा में घुमा कोण है, दोनों को क्या कर देंगे, गुणा कर देंगे। ध्यान देना, ये क्या है, एक परिक्रमा है ना, ये देखो अभी आपको ये समझ में नहीं आ रहा होगा, एक परिक्रमा में घुमा कोण 2 पाई है, तो यहाँ पे हमें 6 परिक्रमा के लिए निकालना है। तो एक परिक्रमा का अगर 2 पाई है तो 6 परिक्रमा का क्या हो जाएगा, 6 गुणी 2 पाई हो जाएगा। तो यहाँ पे लिखो 6 परिक्रमा में घुमा कोण बराबर 6, मतलब 6 से इसके साथ क्या कर देंगे, गुणा कर देंगे, किसका, 2 पाई का। तो यहाँ पे मान कितना आ जाएगा, यहाँ पे आ जाएगा 6 दूनी 12 पाई रेडियम। रेडियम में निकालने के लिए कहा था, तो इतना आसानी से ये निकल गया। देखो बहुत ही आसान प्रश्न है। इस तरह से आपके 1 से लेके 3 तक के प्रश्न यहाँ पे कंप्लीट हो गए। बाकी जो बचा उसको हम नेक्स्ट पार्ट में आपको समझाएंगे।